सुप्रभात प्यारे बच्चों, आज हम वसंत कक्षा आठ की पुस्तक का दूसरा पाठ पढ़ेंगे, जो है लाख की लाख की चूड़ियाँ। लाख की चूड़ियाँ कामता नाथ जी द्वारा लिखा गया है, जिसमें मुख्य रूप से कामता नाथ जी ने लाख की चूड़ियाँ एवं कांच की चूड़ियों के माध्यम से शहरी एवं ग्रामीण शहरी एवं ग्रामीण स्थितियों को समझाने का प्रयत्न किया है एवं शहरी विकास या शहरी प्रौद्योगिकीकरण आदि औद्योगिकरण के कारण ग्रामीण क्षेत्रों पर क्या प्रभाव पड़ा, कैसे उनमें बदलाव आया, इसको इस पाठ के माध्यम से कवि दर्शाना चाह रहे हैं। तो आइए हम इसको पढ़ते हैं। इससे पहले हम कामता नाथ जी का जन्म एवं मृत्यु के बारे में जानें। कामता नाथ जी का जन्म 22 सितंबर 1934 को हुआ। इनकी मृत्यु 7 दिसंबर 2012 में हुई और इनका जन्म स्थान मृत्यु स्थान का है लखनऊ। तो आइए लाख की चूड़ियाँ। लाख एक प्रकार का क्या है, यह जैसे आपने लीसा देखो, लीस होती है ना, तो ऐसे यह पेड़ों से निकलने वाला एक लाल लाल पदार्थ होता है जो कि एक विशेष प्रकार का कीड़ा ऐसे बनाते हैं, बनाता है एवं इसको पाल, इन कीड़ों को पाला भी जाता है जो लाख को तैयार करते हैं। लाख को लाह कहते हैं, जिससे हम चूड़ियाँ या सोने के आभूषणों के अंदर भी लाख भरी जाती है या कई सारे चीज़ों में यह काम आती है। आइए हम इसको पढ़ते हैं, बड़े ध्यान से पढ़ेंगे आप लोग, बड़ा ही सुंदर पाठ है। सारे गांव में बदलू मुझे सबसे अच्छा आदमी लगता था, क्योंकि वह मुझे सुंदर सुंदर लाख की गोलियां बनाकर देता था। मुझे अपने मामा के गांव जाने का सबसे बड़ा चाव यही था कि जब मैं वहां से लौटता था तो मेरे पास ढेर सारी गोलियां होती, रंग बिरंगी गोलियां जो किसी भी बच्चे का मन मोह ले। ये कौन कौन कह रहे हैं? कामता नाथ जी कह रहे हैं, अपने बचपन की घटना को इस पाठ के माध्यम से रख रहे हैं। वैसे तो मेरे मामा के गांव का होने के कारण मुझे बदलू को मामा कहना चाहिए था, परंतु मैं उसे बदलू मामा न कहकर बदलू काका कहा करता था।
जैसे कि गाँव के सभी बच्चे कहा करते थे। लेखक कहता है, वैसे तो मुझे बदलू जी को क्या कहना चाहिए था? बदलू मामा कहना चाहिए था, क्योंकि वह मेरे मामा का गाँव का है। तो मामा के जितने भी दोस्त हैं जो हैं, सब उन्हें, हम उन्हें क्या कहते हैं? मामा ही कहते हैं। तो बदलू को भी बोला मामा। पर जब सब बच्चे उन्हें बदलू काका कहते थे तो लेखक भी उनसे बहुत प्यार करता था, इसलिए लेखक भी उन्हें बदलू काका ही कहता था। बदलू का मकान कुछ ऊँचे पर बना था। मकान के सामने एक बड़ा सा सहन था। गाँव में होता है ना, सहन अर्थात आँगन, जिसमें एक पुराना नीम का वृक्ष था। उसी के नीचे बैठकर बदलू अपना काम किया करता था। बगल में भट्टी दहकती रहती, जिसमें वह लाख पिघलाया करता था। लाख लाख होता है, इसको हम क्या करते हैं, पिघलाते हैं, तभी इससे चूड़ियाँ या जो भी चीज़ें बनती है वो चीज़ बनाई जाती है। सामने एक लकड़ी की चौखट पड़ी रहती, जिस पर लाख के लकड़ी का एक चौखट पड़ी होती थी, जिस पर लाख के मुलायम होने पर वह उसे सलाख के समान पतला करके, बहुत पतला करके चूड़ी का आकार देता। पास में चार छह विभिन्न अलग अलग प्रकार के आकार के बेलन नुमा मुंगेरियाँ रखी होती थी। लकड़ी की बनी एक औज़ार जैसा कोई हम, जैसा कोई डंडा जैसा हो गया, जो कैसा होता था वो जो आगे से पतली और पीछे से मोटी होती थी मुंगेरी, मुंगेरियाँ जो होती थी। लाख की चूड़ी का आकार दे देकर वह उन्हें मुंगेरियों पर चढ़ाकर गोल और चिकना बनाता। लकड़ी का बेलन जैसा होता था, जब उसको आकार देते फिर उस पर चढ़ाता था, फिर उनको ऊपर से चिकना करना या गोल उसको किया जाता था। तब एक एक कर पूरे हाथ की चूड़ियाँ बना चुकने के पश्चात वह उन पर रंग करता। और जब वह एक हाथ की चूड़ियाँ बना देता था, फिर दूसरे हाथ की बना देता था, फिर वह एक साथ फिर सब पर रंग करता था या उनको सजाता था। बदलू यह कार्य सदा एक ही मच्चे पर बैठकर किया करता था, जो बहुत ही पुरानी थी। वह उसी पर बैठता था और उसे वहीं पर बैठना अच्छा लगता था। वो क्या थी, बहुत पुरानी थी। बगल में उसका हुक्का रखा रहता, जिसे वह बीच बीच में पीता रहता। गाँव में मेरा दोपहर का समय, दोपहर दिन का समय अधिकतर बदलू के पास बीतता। वह मुझे लला, लला अर्थात बच्चे, बच्चा <clears throat> बच्चा कहा करता और मेरे पहुँचते ही मेरे लिए तुरंत मचिया मंगा देता, क्योंकि उसकी जो थी वह तो कैसी थी, पुरानी थी। मैं घंटों बैठे बैठे इस कार्य, इस प्रकार चूड़ियाँ बनते देखता रहता। लगभग रोज वह चार छह जोड़े चूड़ियाँ बनाता। पूरा जोड़ा बना लेने के बाद वह उसे बेलन पर चढ़ाकर कुछ क्षण चुपचाप देखता रहता। क्यों देखता था? मानो वह बेलन ना होकर के किसी नववधु की कलाई हो। अब जब वह उसे बना देता था चूड़ियाँ तो बेलन जब वह मुंगेरी पर चढ़ाता था तो तब वह कुछ देर चुपचाप होकर के उसको देखता और कल्पना करता है, मानो यह क्या है, ये बेलन ना होकर के किसी क्या हो नववधु नई नई दुल्हन की क्या हो कलाई जो कि चूड़ियों से भरी होती है। बदलू मनिहार था। बदलू क्या था? मनिहार। मनिहार किसे कहते हैं? जो चूड़ी बेचने का कार्य करता हूँ। चूड़ियां बनाना उसका पैतृक पेशा था, पिता के द्वारा दिया गया पैतृक पेशा कारोबार था। और वास्तव में वह बहुत सुंदर चूड़ियां बनाता था। उसकी बनाई हुई चूड़ियों की खपत भी बहुत थी। खपत बिक्री, खपत क्या होती? बहुत थी, बिक्री के लिए कहते हैं। उस गांव में तो सभी स्त्रियां उसकी बनाई हुई चूड़ियां पहनती थी। आसपास के गांव के लोग भी उससे चूड़ियां ले जाते थे, परंतु वह कभी भी चूड़ियों को पैसे से न बेचता था। अच्छा जी, पैसे से नहीं बेचता था तो फिर किससे बेचता था? उसका अभी भी वस्तु विनिमय का तरीका था। उसका क्या था? वस्तु विनिमय का तरीका। या कौन सा तरीका है? तो यह वह तरीका होता है वस्तु विनिमय। जैसा आपने विचार विनिमय सुना होगा, विचारों को आदान प्रदान करना, हम बातचीत करते हैं ना, तो हम अपनी बात रखते हैं और दूसरे तक पहुंचती है, दूसरे अपनी बात को हम तक पहुंचाते हैं। तो वैसे ही वस्तु विनिमय में क्या होता है, हम एक वस्तु के बदले दूसरी वस्तु खरीदते हैं और इस प्रकार हम एक वस्तु के बदले दूसरी वस्तु और दूसरी वह भी अपनी एक वस्तु के बदले कोई दूसरी से वस्तु खरीद सकते हैं। और लोग अनाज के बदले उसे चूड़ियाँ ले जाते थे, ठीक है, और, और क्या करते लोग उसे अनाज दे जाते थे और बदलू से चूड़ियाँ ले जाते थे। तो वह यह क्या हो गया, अनाज के बदले चूड़ियाँ और चूड़ियों के बदले अनाज। तो एक वस्तु के बदले दूसरी वस्तु देना ही क्या, वस्तुओं का आपस में लेन देन करना ही क्या होता है, वस्तु विनिमय कहलाता है।
बदलू स्वभाव से बहुत सीधा था। मैंने कभी उसे, लेखक कहते हैं, मैंने उस कभी उसे किसी से झगड़ते, लड़ाई करते हुए नहीं देखा। हाँ, शादी विवाह के अवसरों पर वह अवश्य जीत पकड़ लेता था, पकड़ जाता था। जीवन भर चाहे कोई उसे, उससे मुफ्त फ्री में, ठीक है, बिना पैसे के चूड़ियां ले जाए, परंतु विवाह के अवसर पर वह सारी कसर निकाल देता था। आखिर सुहाग के जोड़े का महत्व ही और होता है। और वो क्या करता है, सुहाग, जब वह कि शादी के लिए, शादी के समय किसी लड़की के लिए उसके लिए चूड़ियाँ बनाता था, तो वहाँ वह उसकी जो भी रस्म होती थी, जो भी उसके लिए उनका खूब पैसे लेता था और उसके साथ साथ अनेकों चीज़ें भी लेता था। मुझे याद है, मेरे लेखक कह रहे हैं, मुझे याद है मेरे मामा के यहाँ किसी लड़की के विवाह पर जरा सी किसी बात पर बिगड़ गया था, तो फिर उसको मनाने में लोहे लग गए थे। नहीं माना लोहे लगना अर्थात बड़ी मुश्किल होना। विवाह में इसी जोड़े का मूल्य इतना बढ़ जाता था कि उसके लिए उसकी घर, उसके लिए उसकी घरवाली को सारे वस्त्र मिलते, ढेरों अनाज मिलता, उसको अपने लिए पगड़ी मिलती, पगड़ी पग जो पहनते हैं, और रुपए जो मिलते सो अलग, और रुपए तो मिलते ही थे, और लोग खुशी खुशी और शुभ कार्य में यह सब चीज़ें बदलू को दे दिया करते थे। वैसे तो बदलू बड़ा सीधा इंसान था। यदि संसार में बदलू को किसी बात से चिढ़ थी तो वह थी कांच की चूड़ियों से। यदि किसी भी स्त्री के हाथों में वह में उसे कांच की चूड़ियां दिख जाती तो वह अंदर ही अंदर कुढ़ता, अंदर ही अंदर कुढ़ना अर्थात अंदर ही अंदर दुखी होना। और कभी कभी तो दो चार बातें सुना देता, दो चार उसके जो मन में बातें थी वह उन्हें सुना, खरी खोटी सुना देता था। तो आज हम यहीं पे विराम लेंगे और अगले जो हमारे वीडियो होंगे उसमें हम जानेंगे जब बदलू इतना सीधा था तो आखिरकार वह कांच की चूड़ियों से क्यों इतना चिढ़ता था। तो आगे की कहानी भी क्या है और रोचक होने वाली है। तो आज हम इतना ही रखेंगे। तो आइए हम इससे बने कुछ प्रश्नों के उत्तर करेंगे। तो पहला हमारा प्रश्न अभ्यास में देखिए, पहला प्रश्न है, बचपन में लेखक अपने मामा के गांव चाव से क्यों जाता था? लेखक एक बच्चा था ना, और बदलू को बदलू मामा ना कहकर बदलू काका क्यों कहता था? तो बच्चे को वो रंग बिरंगी गोलियां जो हमने भी पढ़ा, और मामा के गांव को का मामा कहना चाहिए, फिर भी वह सब बच्चे कहते थे, इसलिए वह उन्हें बदलू काका ही कहा करता था। तो आपने भी सुना, इसके अनुसार आप इस प्रश्न को करेंगे।
दूसरा दूसरा प्रश्न है, वस्तु विनिमय क्या है? अभी कुछ देर पहले मैं आपको बता रहा था वस्तु विनिमय क्या है। वस्तु विनिमय वस्तुओं का आपस में आदान प्रदान करना, ठीक है, वस्तु विनिमय कहलाता है। या किसी एक वस्तु के बदले दूसरी वस्तु खरीदना या एक वस्तु से किसी दूसरी वस्तु को खरीदना, वह क्या कहलाता है? वस्तु विनिमय कहलाता है। वस्तु विनिमय की प्रचलित पद्धति क्या है? तो वर्तमान समय में जो वस्तुओं का हम लेन देन करते हैं खरीदने का, वो उसमें क्या है, क्या देकर खरीदते हैं? तो वर्तमान समय में इसकी प्रचलित पद्धति क्या है? पैसे हैं, पैसों से हम खरीदते हैं। तो आइए इतने हम रखेंगे और आगे हम अगली वीडियो में जानेंगे, उसके प्रश्न उत्तर करेंगे। धन्यवाद।